नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और Gadgets4You के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों फाइनली ROG 5 launch हो चुका है और यहाँ पर सरप्राइज ये है कि इस बार आपको ROG का एक वर्जन नहीं बल्कि तीन अलग-अलग वर्जन देखने को मिल रहे हैं, ROG 5, ROG 5 Pro और ROG 5 Ultimate। तो आज की इस वीडियो में हमारे पास अवेलेबल है ROG 5। करते हैं इसका अनबॉक्सिंग, देखते हैं कि कैसा है ROG 5 और क्या First Impression हमको देखने मिलते हैं इसी डिवाइस के। तो चलिए, अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। और दोस्तों ये है ROG 5 का बॉक्स और साथ ही हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है एरो एक्टिव कूलर, जो कि एक फ़ैन है, एक्स्ट्रा एसेसरीज है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले करते हैं इस बॉक्स को अनबॉक्स। वैसे दोस्तों ये जो बॉक्स आप देख रहे हैं ना, ये कोई नॉर्मल बॉक्स नहीं है, यहाँ पर आपको कुछ एनिमेशन देखने को मिलने वाला है। चलिए मैं फ़ोन को स्टार्ट करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। और दोस्तों बॉक्स में हमें देखने को मिलता है सबसे पहले एक एनवलप, जहाँ पर सबसे पहले तो कुछ स्टिकर्स हैं, एक यहाँ पर आपको देखने को मिलता है सिम इजेक्टर टूल। इसके बाद दोस्तों एक आर्मर केस भी हमें इनबॉक्स ही देखने को मिल रहा है। और दोस्तों अब है ये डिवाइस, जिसको कि एक बार के लिए तो मैं साइड में रखने वाला हूँ। पहले देखते हैं बॉक्स के कुछ और कंटेंट और फिर जाएंगे हम ROG 5 की तरफ। एक चार्जिंग ब्रिक जो कि आता है 30 वोल्ट के आउटपुट रेटिंग के साथ में, और लास्ट में है दोस्तों type C to type C data cable. और ये है ROG 5। चलिए मैं इसको रैपर से रिमूव करता हूँ। और दोस्तों कुछ इस तरीके का फर्स्ट लुक मुझे देखने को मिल रहा है ROG 5 का। नो डाउट काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम हैंड्स ऑन फील आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा मुझे ये थोड़ा सा बेटर या फिर आप कह सकते हैं थोड़ा सा इम्प्रूव लग रहा है डिज़ाइन के मामले में भी, और इसका जो हैंड्स ऑन ग्रिप है वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए मैं डिवाइस को ऑन कर चुका हूँ। फिजिकल ओवरव्यू की बात करते हैं तो राइट साइड में सबसे कॉर्नर्स पर आपको देखने मिलते हैं एयर ट्रिगर्स। इसके बाद हमें यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन की, पावर की और एक माइक भी देखने को मिल जाता है और साथ ही एक एंटीना भी दिया गया है। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों लेफ्ट साइड की, तो यहाँ पर आपको दो एंटीनाज देखने को मिलेंगे। इसके अलावा एक साइड माउंटेड चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा और एक एसेसरीज डॉक। इसके अलावा यहाँ पर रेड कलर में आपको देखने को मिल जाता है सिम ट्रे। बॉटम साइड में आपको चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा जो कि है टाइप सी। इसके अलावा 3.5 जैक, एक एंटीना आपको देखने को मिलता है और एक प्राइमरी माइक भी दिया गया है। अगर मैं बात करता हूँ ऊपर की तरफ तो यहाँ पे भी हमें सेकेंडरी माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है। और हाँ, अगर हम बात करते हैं रियर साइड की तो यहाँ पे दिया गया है ट्रिपल ईयर कैमरा सेटअप और एलईडी फ्लैश। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको ROG का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा और जो कलर है आरजीबी लाइट कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि यहाँ पर आपको कुछ एनिमेशन देखने को मिलेंगे कुछ इस तरीके से, तो मतलब एक यूनिक एक्सपीरियंस आपको देखने को मिल रहा है अनबॉक्सिंग का भी। तो दोस्तों ये एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी आप बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में आपको ये कैसा लगा। तो दोस्तों डिज़ाइन तो नो डाउट काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। इनफैक्ट ये मुझे ROG 3 के कंपैरिजन में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर जो वेट है मुझे लगता है कि वो भी थोड़ा सा कम हुआ होगा क्योंकि ये फ़ोन बहुत ज़्यादा भारी नहीं है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम फ्रंट साइड की बात करते हैं तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं जो बेजल साइज़ है उसको काफ़ी ज़्यादा नैरो किया गया है। वैसे ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं तो आपको बता दूं कि प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास विक्टस का यूज़ किया गया है।
वैसे दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के डिस्प्ले की, तो यहाँ पे दिया गया है 6.78 इंचेस का स्क्रीन साइज, जो कि आता है सैमसंग का सुपर एमोलेड पैनल। और सबसे अच्छी बात दोस्तों, यह फ़ोन इस बार भी आपको देखने को मिलता है 144 हर्ट्ज के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में, जहां पे 300 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है। तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा स्मूथ होने वाला है फ़ोन का डिस्प्ले। तो चाहे हम फिर फ़ोन को स्क्रॉल कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर स्क्रॉल कर रहे हैं, या फिर अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों गेमिंग की, तो वहाँ पर नो डाउट बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। वैसे दोस्तों यहाँ पे हम फ़ोन की डिस्प्ले भी देख सकते हैं, 800 निट्स का ब्राइटनेस आपको देखने को मिलता है और सैमसंग का सुपर एमोलेड पैनल है, तो no doubt amazing display quality आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो फ़ोन की डिस्प्ले और डिज़ाइन से तो मैं अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। चलिए देखते हैं कि अभी हमें और क्या इंप्रेसिव देखने को मिलता है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं फ़ोन की परफॉर्मेंस की, तो जैसा कि हम जानते ही हैं कि ROG के सारे फ़ोन्स हमें टॉप नॉच स्पेसिफिकेशन के साथ में देखने को मिलते हैं। तो ROG 5 भी आता है दोस्तों स्नैपड्रैगन के ट्रिपल ए चिपसेट के साथ में, जो कि ऑब्वियसली लेटेस्ट और सबसे पावरफुल चिपसेट है स्नैपड्रैगन की तरफ से। ये एक 5G chipset भी है, तो 5G phone आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ जीपीयू की, तो दिया गया है एड्रीनो का 660 जीपीयू और एड्रीनो का 660 जीपीयू इसके साथ में कमाल का एक्सपीरियंस हमको देने वाला है। वैसे आपको बता दें कि इस फोन में आपको UFS 3.1 का स्टोरेज भी देखने को मिलता है, तो ये इस फोन की परफॉर्मेंस को और ज़्यादा एनहांस करेगा। तो यहाँ पर नो डाउट परफॉर्मेंस हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है। और हाँ, यहाँ पर आपको कुछ और अच्छा चीज़ें भी देखने को मिलने वाली हैं, जैसे कि एयर ट्रिगर्स। एयर ट्रिगर्स हम ROG 3 में ऑलरेडी देख चुके हैं या फिर ROG के दूसरे फोन में भी देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पर इसे भी और ज़्यादा इंप्रूव किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें यहाँ पर ऊपर की तरफ एयर ट्रिगर्स देखने को मिल जाते हैं, लेफ्ट साइड में दो और राइट साइड में दो, मतलब टोटल चार ट्रिगर्स देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमें मोशन ट्रिगर्स भी देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो एक एक्स्ट्रा एक्सेसरीज है एरो एक्टिव कूलर 5, वहाँ पे भी आपको ट्रिगर्स देखने को मिल जाते हैं दो। तो दोस्तों यहाँ पर हमें काफ़ी सारे बटन्स देखने को मिल जाते हैं गेमिंग के लिए। तो ऑब्वियसली यहाँ पर जो गेमिंग एक्सपीरियंस होगा वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है। अब दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ हीटिंग की, वैसे हम जानते हैं कि ROG के फ़ोन्स में हमें फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट होता हुआ नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पर आपको कूलिंग सिस्टम बहुत ही ज़्यादा पावरफुल देखने को मिलेगा, लेकिन इस बार इसे और भी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अब अगर हम बात करते हैं फ़ोन की बैटरी की, तो यहाँ पर छः हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है। वैसे मैं आपको बता दूं कि थर्टी what का हाइपर चार्ज आपको देखने को मिल जाता है इनबॉक्स ही, जो चार्जर ब्रिक है वो आपको इनबॉक्स देखने को मिल जाएगी थर्टी what की, लेकिन यह फ़ोन सपोर्ट करता है सिक्सटी फाइव what का चार्जिंग। तो अगर आप सिक्सटी फाइव what के चार्जर से इसको चार्ज करना चाहते हैं तो ये भी इसमें पॉसिबल है। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों साउंड की, तो यहाँ पर हमें ड्यूअल फ्रंट फायर स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। आप एक सैंपल सुनिए।
Where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our face. I
वैसे दोस्तों इस बार भी हमें साइड माउंटेड चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है, तो जब हम गेमिंग करते हैं तो भी चार्ज इजीली हो पाएगा। और यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि इस फ़ोन में हमें 3.5 जैक भी देखने को मिल रहा है, जो कि ROG 3 से हटा दिया गया था, लेकिन इस बार हमें ROG 5 में 3.5 जैक देखने को मिलता है। कैमरा की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर हमें 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है, जो कि आता है सोनी IMX686 sensor के साथ में। मतलब पहले जैसा ही कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है, जो कि हमने ROG 3 में देखा था। दोस्तों बात की जाए वेरिएंट्स की, तो ROG 5 में आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, आठ जी बी रैम के साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज और बारह जी बी रैम के साथ में दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज। यहाँ पे आपको UFS 3.1 का स्टोरेज देखने को मिलेगा। वहीं अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों ROG 5 Pro, ये आपको मिलता है सिक्सटीन जी बी रैम वेरिएंट के साथ में, जहाँ पे पाँच सौ बारह जी बी का स्टोरेज यूज़ किया गया है। और जो ROG Ultimate है ये आपको मिलता है एटीन जी बी रैम वेरिएंट के साथ में, यहाँ पे भी आपको पाँच सौ बारह जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। और ये सभी फोन्स आपको UFS 3.1 और L P D D R five RAM के साथ में देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये था कंप्लीट पैकेज ROG 5 का, और First Impression मैं कहूँगा कि नो डाउट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थे। जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ROG 5 होने वाला है, मुझे लगता है कि ये उससे भी ज़्यादा इम्प्रूव है। और अगर मैं बात करता हूँ प्राइस की, तो मुझे लगता है कि जो ROG 5 का बेस वेरिएंट होगा वो लगभग पचास हज़ार रुपये से स्टार्ट होगा। चलिए देखते हैं कि क्या प्राइस आता है। अगर ये प्राइस आता है तो मुझे लगता है कि एकदम करेक्ट प्राइस रखा गया है ROG 5 के लिए। बाकी जो उसके ऊपर वाले वेरिएंट होगा उन सभी की प्राइसिंग डिटेल आपको नीचे कमेंट सेक्शन मिल जाएगी, तो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बस यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।